Hello dosto, मैं हूं आपका दोस्त nick sahu और आपके अपने youtube channel bhilwarabirds में आप लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप अपने बच-, अपने budgies की सर्दियों में देखभाल कर सकते हैं और यह जानकारी आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, you are welcome everyone. अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी के बेल आइकन को ऑन रखें, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। आज एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि अपनी bird की सर्दियों से कैसे सुरक्षा करें उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। उस tips को फॉलो करके आप भी अपने ब- <clears throat> budgies बच्चों की सर्दियों में अच्छी तरह से देखभाल कर सकते हैं। तो tips नंबर वन में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने birds के केज में रखा हुआ रात का पानी जो कि ठंडा हो जाता है उसको बाहर निकाल लें और सुबह के टाइम में गुनगुना पानी प्रोवाइड करवाएं, जिससे कि आपके budgies बीमार नहीं होंगे और उनके डेथ होने का खतरा बहुत ही कम हो जाएगा। रात का पड़ा हुआ पानी बासी पानी हो जाता है, उस पानी को आप रात को नौ दस बजे के टाइम बाहर निकाल लें और उसमें सुबह के टाइम अर्ली मॉर्निंग गुनगुना पानी अपने bird को ताज़ा पानी प्रोवाइड करवाएं, जिससे कि आपके bird बीमार नहीं होंगे। आप अपने बजरी तोतों को सॉफ्ट फूड देंगे तो उससे कि उनके लूज मोशन होने का खतरा बना रहता है और आपके bird जल्दी से बीमार हो जाएंगे। इसलिए आप हो सके तो सॉफ्ट फूड को सर्दियों में ना दें। Tips नंबर थ्री में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप अपने बज-, बजरी तोतों के फूड में एक फूड ज़रूर ऐड करें। एक फूड की तासीर क्या गर्म होती है, उससे कि आप अपने बजरी तोतों के शरीर का तापमान मेंटेन कर पाएंगे और अपने बजरी तोतों को हफ्ते में एक से दो दिन एड फूड, फूड ज़रूर दें। आगे की tips में आपको अपनी बजरी तोतों की कॉलोनी में एक बल्ब लगाना है, जिससे कि उसके कॉलोनी का टेम्परेचर बना रहे और उनके घर उनके बल्ब लगाने से कॉलोनी का टेम्परेचर बढ़ा हुआ रहेगा, मेंटेन रहेगा और bird बीमार नहीं होंगे। सॉफ्ट फूड देने से बजरी तोतों को लूज मोशन हो जाता है। अगर आप अपने बज-, बजरी तोतों को सर्दियों में सॉफ्ट फूड प्रोवाइड नहीं करवाएंगे तो आपके बजरी तोते स्वस्थ रहेंगे। Tips नंबर फोर में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपनी कॉलोनी को किसी भी चीज़ से कवर करके रखना है, जैसे कि प्लास्टिक से या तिरपाल, बैनर, किसी भी चीज़ से आप अपनी कॉलोनी को कवर कर दें, क्योंकि अर्ली मॉर्निंग टेम्परेचर बहुत ही लो हो जाता है। उस टाइम पे अगर वो हवा आपके ब-, budgies को लगेगी तो आपके budgies बीमार हो सकते हैं, उनको नज़ला, जुकाम, बुखार कुछ भी हो सकता है और हो सकता है कि उनकी डेथ भी हो जाए। इसलिए आप अपनी कॉलोनी को किसी भी चीज़ जैसे कि तिरपाल, बैनर, प्लास्टिक किसी भी चीज़ से कवर करके रखें। टिप्स नंबर फाइव में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप अगर अपनी कॉलोनी को रोज़ धोते हैं तो उसको रोज़ धोना छोड़ दें या गीला करना उसको छोड़ दें। उसके अंदर जो दाने के छिलके पड़े हुए रहते हैं उनको पड़ा रहने दें, उससे कि budgies को थोड़ी सी गर्माई मिल सके और उनके शरीर की इम्यूनिटी पावर और उनके शरीर का तापमान और कॉलोनी का तापमान मेंटेन रह सके। टिप्स नंबर सिक्स में आपको अपनी कॉलोनी में एक बल्ब लगाना है, जिससे कि winter में आपके budgie की कॉलोनी का टेम्परेचर मेंटेन रह सके और आपके budgies को कोई बुखार, सर्दी, जुकाम ऐसा कोई ना हो सके, जिससे कि आपकी बजरी की डेड ना हो। इन सभी tips को फॉलो करके आप अपनी budgies को सर्दियों में बेहतर देखभाल कर सकते हैं। I hope कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब करें और घंटी के बेल आइकन को ऑन रखें, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसी के साथ मैं लेता हूं आपसे विदा।